असलाम अलेकुम डियर स्टूडेंट्स मेरा नाम है तैमूर परवेश और आज हम आटो कैट 2015 में लेसन नमर 26 के उपर डिसकस करेंगे आज किस लेसन में हम देखेंगे कि आप अपने अब्जेक्ट में किसी भी चीज़ को आप कॉपी कैसे करते हैं कॉपी के लिए कौन-कॉन से क्मांड यूज होती है और कॉपी का क्या फंक्शन है क्या मकसद है आज की लेसन में कापी के बार में देखेंगे कैसे अपने अब्जेक्ट करते हैं उस पर क्या काम कर सकते हैं कैसे कॉपी कर सकते हैं कौन-कॉन सी टेक्निक अप यूज कर सकते ह आज की लेसन में मोडी फाह में ही है, copy option चूज़ करेंगे। Students copy का function ही होता है कि आप अपने object में से काफी सारी चीज़ें जो ऐसी होते हैं जो आप copy करके एक जैसे दूसरी जेका paste करना चाहिए लगाना चाहिए तो आप उसके लिए copy का function यूज़ करते हैं तो इसके इलावा जो दूसरी software है जैसे के of image office होगा है, coral draw, Photoshop चितने भी software होगा है उनने copy के बाद हमेशे paste करना पड़ता है, कोई भी object अगर आप copy करते हैं, copy के बाद paste करना पड़ता है अगर आप एक drawing से, mean एक workspace से दूसरे workswap, या एक ट्राइंग से दूसरी drawing में आप जाते हैं एक page से दूसरे page में जाएटे, आप copy paste करें तो वहाँ से हो सकते हैं यह आप नए copy से select करेंगे, उसको copy करेंगे और दूसरे page में जाके paste कर लेंगे तो यह copy-based का function यहाँ पर यूज़ हो सकते है, otherwise आपकी जो ट्राइंग होती है, एक ही जो ट्राइंग होती है, जहाँ पर आप काम कर रहे होते हैं, तो वहाँ पर अगर आप में एक object जो है, तो उसकी किसी location पर पेस्ट करना है, तो उसके लिए आप सिर्फ copy की command यूज़ करें कि आपको एक तो यहाँ पर आपस copy option है, copy, देख सकते हैं, इसके लबा copy का जो function है, वो है जी, modify में जाए है, और यहाँ पर आपको copy, नजर आ रहोगा copy, तो यह आपको यहाँ पर copy का function नजर आ रहे है, अब copy जो आप करते हैं, कि जो short कमाने हुए, see you enter, या फिर cp enter, see you enter करें, देखें फिर भी copy है, या फिर अप cp करें, फिर भी copy, यूज़ होगा, copy करें, click करें, object को select करें, मैं इस, जिस का select करने के पास space करें, अब आपको यहाँ पर कह रहा है कि select base point, base point select करने में यह यह select किया, और इसको move करके, जहाँ पर अपने base करने करने, देखें, जतनी आपने copy बिनाने बिना सकते, अब यह build सिर्फ इस तरह जा रहा है, और vertical horizontal जा रहा है, अब F8 प्रेस करेंगे, F8, प्रेस करने पार देखें, आप जहाँ कहीं मर्जिया पेस्ट करने चाहिए, आप पेस्ट कर सकते हैं, तो यह copy का function है, इसलिए copy आप एक specific distance पे आप copy करने चाहरें, तो उसके लिए आप cp enter करें, और यहां से आप copy करने, इसको straight F8 प्रेस करता हूँ, तक straight copy और मैं इसको distance देता हूँ, कहां कितने distance कापी हूँ, ओ जी तकरीबन 10 feet के फासले पर यह copy हो जाए, तो यह यहां से यहां था कि 10 feet फासले बनते हैं, क्योंकि इसका size बहुत बड़ है, तो control लेकर करके मैं सबको delete करता हूँ, rectangle टॉकर करता हूँ, rc enter, generate of two feet, drama two feet, enter, और इसको copy करता हूँ, cp enter, select space, अब इस corner से इसको ठाऊँगा, इस corner से टाता हूँ, और इसको 10 feet के फासले बने से paste करता हूँ, तो यह देखें, 10 feet के फासले बने चला गया, अब distance का पहमाज करने, di enter करता हूँ, यहां से यहां तक, तो देखें, 8 foot और पूरे 8 foot है, 8 foot इसलिए है कि मैंने selection इसको यहां से दी थी, series से दी थी, अब यहां से मैंने move किया तो तो यहां से यहां तक जो यह paste copy हूँ है, वो 10 foot है, अब इसके लिए di enter करके देखें जरा, तो अब यहां से देखें, क्योंकि मैंने select यहां से किया था, first point यह था, और second point यह इसका, देखें, पूरे 10 foot आ गया, अगर मैं इसको इस corner से move करता तो यह बिलकुल accurate dust पे आता, यहां से किया है तो दो feet का तुम्हार पस यहां पर यह object है, और आगे 8 foot यहां पर चला गया, तो मैंने यह 8 foot आ जाते हैं, तो आप यहां से इसको copy करके, आप एक specific distance प copy करेंगे, वहां से आप इसको paste करेंगे, for example, मैं इस corner में इसको paste करना जा रहा हूं, तो मैं cp enter करूंगा, अब मैं यहां से गर उठाता हूं, यहां से, तो यहां से जब मैं उठाओंगा, तो मुझे सही पता नहीं चलेगा, मैं जहां paste करता हूं, तो देखें, कुछ ने पर वड़ी गया, यहां पर, तो मैं बिल्कुल इस line पर, corner पर इसे paste करना चाहरा हूं, तो उसके लिए आपने क्या करना है, आप copy करें, cp enter, अपने object को select करें, और यहां पर यह corner यहां से आप उठाएंगे, इसको उठाएं, और इसको इस corner पर रखते हैं, तो बिल्कुल accurate अब इसको यहां भी मैं रखूँगा, तो यहां पर ऐसे आजाएगा, मैं इसको, अब मैं फाइसर पर, इस corner में इसको रखने चाहरा हूं, तो cp enter, यहां सब इसको उठाएं, और इसको यहां पर इस corner पर रखते हैं, देख सकते हैं, तो यह copy का function है, आप copy जहां से उठाए कर आएं हैं, और इसको पेस्ट भी करें, मिट पाइंट में अगर इसको पेस्ट करने चाहरे हैं, यहां पर midpoint में उपर, तो इसके लिए अप cp enter करें, अब इसलेकर आपजल को, और राइट क्ले करें, और यहां से देखें, इसका midpoint कौन से है, यह midpoint है, यहां से उठाएं यह मिट्वाइंट है और यहां पर इसको पिस्ट करने है इसने यहां पर देखे इसका मिट्वाइंट कौन से है यह मिट्वाइंट है यहां पर पिस्ट करने अब इसको मूफ करते हैं नीचे तो यह से मूफ करते हैं आप तो यहां से कॉपी करें यहां से और इसको यहां पे लिए देखें तो आप जिस तरह आप यहां से कॉपी पिस्ट कर सकते हैं तो यह था जी कॉपी करने का तरीका कि आप अपने अपने को कॉपी कैसे कर सकते हैं शॉर्ट कॉमार्ड भी आपने देखी और उसके लब आपने मोडिफार में देखा कि कॉपी का फंक्शन कहां पर होता है कैसे यूज होता है तो इंचाल आप नेक लेस्न में मिलेंगे तब तक अपना ख्याल लेगा अपनी दौाँ में याद देखें और इन लेस्न को बार ब कीजियां ऐसी होंगी जो मैं यहां पर आपको रिप्रीट करवा दूंगा लेकिन आप अगर इसको फॉल्व नहीं करेंगे तो आप समझ नहीं पाएंगे तो इसलिए आप इसको भी साथ साथ कंप्लीट फॉल्व करें स्टेप बेस्टेप हर एक लेस्न देखें ताकि आप अच्छी तरह से इस पर काम कर सकें नेक्स लेसन में मिलते हैं खुदा हाफिस